दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Indian Oil कॉरपोरेशन और Oil India के साथ में कुछ ऐसी कंपनीज के शेयर्स के बारे में बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे Bonus, split और Dividend अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट के साथ में स्टार्ट करते हैं। तो कंपनी का नाम है इन्फोसिस लिमिटेड। इन्फोसिस का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें तीन परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला, one thousand nine hundred and seventy four rupees पे क्लोज हुआ। इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की अगर हम बात करें तो इन्फोसिस ने जो है Dividend अनाउंस कर दिया है ट्वेंटी वन रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर पे इक्कीस रुपए का Dividend दिया जाएगा। डेफिनेटली Dividend वैल्यू हमें काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर यानी कि उनतीस अक्टूबर की, और वहीं Dividend की जो पेमेंट डेट है वो रखी गई है एट्थ ऑफ नवंबर की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है K C K industries limited. Last trading session पे कंपनी का जो शेयर है साढ़े चार परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला, टू हंड्रेड एंड एटी रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो के सी के इंडस्ट्रीज ने जो है stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब काफी सिंपल है, अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर आपके पास में बेशक इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आप लोगों का हर एक शेयर पांच पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। और इस stock split को देने की जो एक्स डेट रिकॉर्ड डेट है थर्टीएथ ऑफ अक्टूबर यानी कि तीस अक्टूबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है B E W engineering. Last trading session पे कंपनी का जो शेयर है ऑलमोस्ट हमें फ्लैट क्लोज होता देखने को मिला, टू बी प्रिसाइज 0.44% के एक छोटे से पॉजिटिव नोट पे क्लोज हुआ और one thousand four hundred and thirty seven rupees का जो है कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस था। बी ई डब्ल्यू इंजीनियरिंग के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो बेसिकली इस कंपनी ने जो है Bonus अनाउंस कर दिया है थ्री इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब काफी सिंपल है, अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको तीन नए शेयर्स एज अ Bonus मिलेंगे। आपका जो एक शेयर है वो चार शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर आपके पास में बेशक इस कंपनी के जितने भी शेयर्स हों, आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे तीन नए शेयर्स मिल जाएंगे। इस Bonus को देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट अभी अपकमिंग में है, बाद में जैसे ही अनाउंसमेंट आएगा मैं आपको इंटीमेट कर दूंगा। आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Jag Sonpal pharmaceuticals limited. Last trading session पे कंपनी का जो शेयर है हमें पांच परसेंट से ज्यादा की तेजी दिखाता देखने को मिला, फोर हंड्रेड एंड सेवेंटी two rupees पे क्लोज हुआ। इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो जग सोनपाल फार्मास्यूटिकल्स ने जो है बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है ट्वेंटी थर्ड ऑफ अक्टूबर को, और इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो stock split को लेकर के रहने वाला है। अब एक चीज का ध्यान रखिए, तेईस अक्टूबर के दिन कंपनी जो स्प्लिट अनाउंस करने जा रही है, अगर वो वन इस टू टेन के रेशियो से आ जाता है तो डेफिनेटली इस कंपनी के शेयर पे हमें काफी बढ़िया मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो जरूर से कंपनी के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करिएगा और खासकर तेईस अक्टूबर के दिन कंपनी के शेयर पे आपकी नजर बना के रखिएगा।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है H C L technologies. H C L technologies का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे ऑलमोस्ट हमें फ्लैट क्लोज होता देखने को मिला और वहीं कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस था one thousand eight hundred and sixty five rupees का। अब एच सी एल टेक्नोलॉजीज की अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने जो है डिविडेंड अनाउंस कर दिया है ट्वेल्व रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर पे बारह रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा एंड डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट रिकॉर्ड डेट है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अक्टूबर यानी कि बाईस अक्टूबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है आईओसी यानी कि Indian Oil Corporation. Indian Oil का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे लगभग हमें ढाई परसेंट की गिरावट करता देखने को मिला, वन हंड्रेड सिक्सटी फोर रुपीस पे क्लोज हुआ। हाँ, एक बड़ी अपडेट और आप लोगों के साथ में शेयर कर देता हूं। अगर आप लोग चाहें तो मेरा हंड्रेड परसेंट फ्री वाला टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कर सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे मैं आप लोगों को रेगुलर बेसिस पे कैश के ऊपर मैं स्टॉक्स पे बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करता हूँ, शॉर्ट टर्म में स्कैल्पिंग सेटअप और मिड टर्म के लिए स्विंग ट्रेडिंग सेटअप प्रोवाइड करता हूं। देखिए आप लोगों के काफी ज्यादा बेनिफिट रहेगा, बेनिफिशियल रहेगा। अगर आप चाहें डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हैं, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा। अगर Indian Oil कॉर्पोरेशन की बड़ी अपडेट को एक मैं कवर करूं तो बेसिकली यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है। I am pretty sure आप लोगों ने मोतीलाल ओसवाल का नाम डेफिनेटली सुना होगा। मोतीलाल ओसवाल ने जो है Indian Oil कॉर्पोरेशन के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया है टू हंड्रेड एंड फिफ्टीन रुपीस का दिया है। लगभग वन सिक्सटी फोर रुपीस से लेके टू हंड्रेड एंड फिफ्टीन रुपीस तक की एक जो रैली है मोतीलाल ओसवाल एक्सपेक्ट करके चल रहा है Indian Oil कॉर्पोरेशन के शेयर के ऊपर में। अब Indian Oil कॉर्पोरेशन की एज अ कंपनी अगर हम बात करें, देखिए फंडामेंटली फाइनेंशियली कंपनी काफी ज्यादा स्ट्रांग है। ऊपर से एक पीएसयू यूनिट होने के चलते गवर्नमेंट का सपोर्ट, इन्वेस्टर्स का ट्रस्ट कंपनी के पास में मौजूद है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे आने वाले एक से डेढ़ साल में ईवी सेक्टर के अंदर काफी अच्छे तरीके से कंपनी इन्वॉल्व हो जाएगी और इंडिया के अंदर में ही लिथियम आयन बैटरीज को मैन्युफैक्चर करना स्टार्ट करेगी। ऐसा होगा तो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म में तो Indian Oil कॉर्पोरेशन का शेयर आपको काफी मैसिव रिटर्न्स दे देगा। और वहीं अगर हम मिड टर्म की बात करें तो ये दो सौ पंद्रह रुपए का टारगेट देखिए इतना छोटा है नहीं शॉर्ट टर्म में अचीव हो, एटलीस्ट आपका जो टारगेट है मिड टर्म तक आपको अचीव होता नजर आएगा। बाकी ऑल ओवर ना ही कंपनी ना ही शेयर में कोई प्रॉब्लम है। एक्चुअल में अगर आप लोग चाहें तो डेफिनेटली कंपनी के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। और हाँ, कंपनी के शेयर पे आपकी नजर जरूर से बना के रखिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट अपडेट की। तो कंपनी का नाम है oil India limited. Oil India का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे एग्जैक्टली फ्लैट क्लोज होता नजर आया और फाइव हंड्रेड एंड ट्वेंटी सेवन रुपीस का जो है कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस था। इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो बेसिकली कोई अनाउंसमेंट नहीं है, काफी बड़ी अपडेट आ रही है। अगेन यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल जो कि एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है, मोतीलाल ओसवाल ने जो है Oil India के शेयर पे बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया है सेवन हंड्रेड एंड ट्वेंटी रुपीस का दिया है। लगभग पांच सौ सत्ताईस रुपए से लेके सात सौ बीस रुपए तक की एक जो रैली है मोतीलाल ओसवाल एक्सपेक्ट करके चल रहा है Oil India के शेयर के ऊपर में।
Oil India की एज अ कंपनी बात करें तो देखिए फंडामेंटली फाइनेंशियली Oil India भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। ये भी एक पीएसयू यूनिट है जिसके चलते गवर्नमेंट का सपोर्ट, इन्वेस्टर्स का ट्रस्ट कंपनी पे मौजूद है। फंडामेंटली फाइनेंशियली कंपनी काफ़ी अच्छी है। वैल्यूएशन वाइज देखेंगे काफ़ी अच्छे वैल्यूएशन पे कंपनी का शेयर अभी आपको ट्रेड होता देखने को मिल रहा है। और अगर आप करंट मार्केट प्राइस पे भी बाय करते हैं तो मिड टर्म से लेकर लॉन्ग टर्म में आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स काफ़ी ईजिली मिल सकते हैं। रही बात ये सात सौ बीस रुपये के टारगेट की, तो देखिए एटलीस्ट आपको मिड टर्म तक का तो वेट करना ही होगा, हो सकता है थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग जाए, बाकी मिड टर्म से लेके लॉन्ग टर्म का ही टारगेट बनेगा आपका सात सौ बीस रुपये का। डेफिनेटली अगर आप लोग चाहें कंपनी के शेयर पे आपकी नज़र बना के रख सकते हैं, because at the end of the day ना ही कंपनी ना ही उसके शेयर में कोई प्रॉब्लम है। एक्चुअल में Oil India काफ़ी अच्छी कंपनी है, काफ़ी बढ़िया कंपनी है। लॉन्ग टर्म विजन रखते हैं तो Oil India की तरफ आप देख सकते हैं, लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छा बेनिफिट यहाँ से आपको मिल सकता है। बाकी ज़रूर से अगर आप चाहें Oil India के शेयर को भी आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। बाकी Oil India हो गया, Indian Oil कॉर्पोरेशन हो गया, इन दोनों के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही रखेंगे। यही कुछ कंपनीज के शेयर्स थे जिनकी तरफ से बड़ी अपडेट्स आ रही थी, स्पेसिफिकली जिन्होंने यहाँ पे Bonus split और Dividend अनाउंस किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, because ऐसे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए डेली बेसिस पे लेकर के आता रहता हूं। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.